हाँ, नमस्कार दोस्तों, Sukhshreshth Academy में आप सभी लोगों का स्वागत है। कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से आ, डिस्प्ले में मुझे लग रहा है कुछ आप लोगों को दिक्कत आई थी, तो उसके लिए हमारी टेक्निकल टीम क्षमा प्रार्थी है। आप लोग जो है जुड़ जाएं। अब हम लोग शुरू करते हैं। तो कुछ खास अभी नहीं, जस्ट शुरू ही हुआ था। यह सिलेक्शन सीरीज जिसमें PYQ चल रही है, PYQ की यह ज्योग्राफी वाला सेगमेंट मॉर्निंग के समय होता है, लेकिन किन्हीं कारणों से मॉर्निंग में नहीं हो पाया, तो इस क्रम को यह भंग न हो क्रम, इसलिए यह क्लास जो है आज फिलहाल के लिए शाम को लगाई गई है। नेक्स्ट डे से फिर से आपकी सुबह क्लास होगी। तो अब भारत के भूगोल में आज हम लोग अपवाह तंत्र पर देखेंगे। यह अपवाह तंत्र यानी ड्रेनेज सिस्टम जो है इंडिया का, यहाँ से क्वेश्चंस आपके आते हैं, इंपॉर्टेंट है। नदियां आपको एग्जाम में करके जानी है, उसका उसको लर्न करके जाना है। जैसे जो सहायक नदियां होती हैं, कोई पर्टिकुलर डैम है, यह सब आपको करके जाना है एग्जाम में। तो इसी क्रम में आज आपका पहला क्वेश्चन है, गंगा नदी उदाहरण है पूर्ववर्ती अपवाह का, अनुवर्ती, अक्रमवर्ती, परवर्ती। तो ये अपवाह तंत्र होता है, जैसे आप लोग सुनेंगे कि पूर्ववर्ती अपवाह तंत्र, अध्यावर अध्यारोपित अपवाह तंत्र, है ना। तो पूर्ववर्ती अपवाह, ये गंगा जो उदाहरण है पूर्ववर्ती अपवाह तंत्र का है, ठीक। पूर्ववर्ती मतलब कि गंगा नदी बह रही थी ऐसे, गंगा नदी ऐसे बह रही है, बीच बीच में क्या हुआ है कि कहीं किसी माउंटेन से निकल रही है गंगा नदी, बीच में माउंटेन आए हैं, नदी के बाद नदी अपना मार्ग नहीं बदली है बल्कि अपने पूर्व मार्ग पर चलती रही है। तो जैसे गंगा नदी जो है आपकी ग्रेटर हिमालय से निकलती है, उसके बाद लेसर हिमालय आपका बना, शिवालिक बना, ये सब बनते गए, लेकिन नदी अपना मार्ग का जो है अनुसरण नहीं छोड़ा, तो अपने मार्ग पर चलती रही। तो इस तरह की नदियों को पूर्ववर्ती नदियां कहते हैं। जो <clears throat> इसी तरह से एक होती है अध्यारोपित नदी, ठीक। यह भी आपसे एग्जाम में पूछा जाता है, अध्यारोपित नदी का उदाहरण कौन सा है, तो वो आप लोग देखेंगे। फिलहाल गंगा जो है पूर्ववर्ती नदी का उदाहरण है। तो यहां से प्रश्न उठता है, यह प्रश्न आपके सामने आया तो आपके अंदर यह जिज्ञासा तुरंत आनी चाहिए कि आप पूर्ववर्ती नदी, अध्यारोपित नदी, नदी अपहरण यानी रिवर कैप्चर, यह सब क्या होता है, इसको आप जो है रिवाइज कर लें, देख लें, ठीक। और ये सब देखिए, मैं यहाँ पर बहुत ज़्यादा डिटेलिंग नहीं करूँगा। यदि आपको लगता है कि नहीं इनके बारे में और जानना है तो भारत का अपवाह तंत्र की जो क्लास है आपकी यूट्यूब पर पड़ी हुई है, मेरे द्वारा ही पढ़ाई है, वहाँ पर डिटेल से चीज़ें आपको वहाँ पर मिल जाएंगी, तो वहाँ से जाके आप क्लियर कर सकते हैं कंसेप्ट वगैरह।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बांग्लादेश में प्रवेश करने के बाद गंगा नदी को निम्नलिखित में से किस नाम से जाना जाता है? गंगा नदी को बांग्लादेश में प्रवेश करने के बाद किस नाम से जाना जाता है, यह आपके सामने क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन का आंसर है लोहित, पद्मा, काली गंगा, नवगंगा। तो यह जो है, यह क्वेश्चन आप लोग जानते होंगे कि गंगा नदी को देखिए, गंगा नदी गंगा नदी गंगोत्री से निकली, ठीक, ये ऐसे बहते हुए जो है ये आपकी जब यहाँ पर आती है, ठीक, बांग्लादेश में प्रवेश करती है, ये बंगाल है, तो ये एक पोर्शन ये हुगली के नाम से जाना जाता है, जो बांग्लादेश में चला जाता है वह आपका पद्मा के नाम से जाना जाता है, ठीक, तो पद्मा के नाम से गंगा जानी जाती है। तो यह इसका आंसर हो गया पद्मा, इसमें कोई डाउट नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 157, कथन है गंगा बहुत ही प्रदूषित नदी है। अच्छा जी, कारण बता रहा है जो नदी जितनी पवित्र होती है वह उतनी ही अधिक प्रदूषित होती है। यहाँ पर छूट गया है, वह उतनी ही अधिक प्रदूषित होती है। तो क्या लगता है, ये बच्चों वाला सवाल है, गंगा नदी प्रदूषित है, यह सही बात है, ठीक, तो यह कथन सही है, लेकिन यह बहुत ही इलॉजिकल लिखा है कि जो जितना पवित्र होता है उतना ही अधिक प्रदूषित होता है, तो ऐसा नहीं है। एक बार का, एक बार कह सकते हैं कि भैया बहुत पवित्र है, लोग पूजा पाठ करेंगे, पूजा पाठ करेंगे और वहां पर जाके गंदगी फैलाएंगे, तो ऐसा आप सोच सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। तो इस वजह से प्रदूषित नहीं है, बल्कि जो गंगा नदी प्रदूषित पवित्र होने की वजह से वहाँ पे पूजा पाठ होता है, लोग चढ़ावा वगैरह नदी में चढ़ा देते हैं, उसमें उसको डिस्पोज कर देते हैं, जिसकी वजह से प्रदूषण होता है। लेकिन मेन प्रदूषण गंगा नदी का कारण क्या है, जो वहाँ पर गंगा नदी में इंडस्ट्रीज वगैरह जो नदी के किनारे किनारे हैं, या फिर शहर की जो जो आपका सीवेज वगैरह है, इनकी वजह से जो है गंगा नदी प्रदूषित ज़्यादा हो रही है, ठीक। तो कथन ए सही है, कथन दो जो है आपका गलत है। जो जितना पवित्र होता है उतना जो है प्रदूषित नहीं होता है, ऐसी बात नहीं है कुछ, ठीक। इसका क्या आंसर आ जाएगा, सी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित कथनों का परीक्षण करिए, ठीक है, परीक्षण करिए आप लोग और बताइए कि नीचे दिए गए कूट में से कौन से सही हैं। कथन जिनका परीक्षण करना है आपको, देवप्रयाग अलकनंदा और भागीरथी नदी के संगम पर स्थित है। रुद्रप्रयाग अलकनंदा और मंदाकिनी नदी के संगम पर स्थित है। अलकनंदा नदी बद्रीनाथ से बहती है। केदारनाथ आदि शंकराचार्य, केदारनाथ में आदि शंकराचार्य द्वारा स्थापित सबसे बड़ी पीठ के रूप में मानी जाती है। यानी केदारनाथ में यह जो है, ये इतने स्टेटमेंट आपके लिखे हुए हैं। अब देखिए अच्छा क्वेश्चन है। अब आपको जो एग्जाम जो भी यूपी उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा लिया जाएगा तो उसमें इसी तरह के क्वेश्चन आपको दिखेंगे। तो यह क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि बच्चा आप जो है, जो उत्तराखंड में जितने प्रयाग हैं, ठीक, जितने प्रयाग हैं उनको जो है आप याद कर लीजिए। उत्तराखंड में पंच प्रयाग हैं, पांच प्रयाग हैं, तो वो आपको याद होने चाहिए, उनको याद कर लीजिए। यह प्रश्न आपसे डिमांड कर रहा है, ठीक है। तो उसमें आप देख लीजिए कौन कौन से प्रयाग हैं। जो आपका देखिए, हाँ, यह तो एकदम सही स्टेटमेंट देवप्रयाग। देवप्रयाग यह नदी जो, ये वाली नदी जो बह रही है, ये नदी जो बह रही है, ये अलकनंदा है, ठीक, यह नदी अलकनंदा है। अलकनंदा, अलकनंदा में ये भागीरथी नदी है, भागीरथी यह जब मिलती है, ठीक, भागीरथी नदी जब मिलती है तो यहाँ पर जो है देवप्रयाग बनता है, देवप्रयाग बनता है और इसी देवप्रयाग से इसको जो है गंगा के नाम से जाना जाता है। इसके पहले ये भागीरथी के नाम से जानी जाती थी। भागीरथी में एक नदी यहाँ पर और मिलती है, बताइए जरा, बहुत फेमस है, किस लिए फेमस है? भागीरथी पर एक नदी और मिलती है, वह किस लिए फेमस है, यह आपको बताना है। तो भागीरथी पे एक आपकी जो है भिलांगना रिवर मिलती है, ठीक, भिलांगना रिवर मिलती है, वहीं पर आपका जो है क्या है, टेहरी डैम बना हुआ है। तो आपसे पूछ सकता है टेहरी डैम कहाँ पर है, तो टेहरी डैम भागीरथी और भिलंगना के संगम पर टेहरी शहर था, वहीं पर टेहरी डैम डैम बना हुआ है। दूसरा है रुद्रप्रयाग। तो रुद्रप्रयाग से जो है, रुद्रप्रयाग जो है यहाँ पर है, ठीक, रुद्रप्रयाग में जो है अलकनंदा से मंदाकिनी रिवर मिलती है आपकी, अलकनंदा से मंदाकिनी रिवर मिलती है और उसी से जो है आपका क्या बनता है, अलग, वहीं पर जो है आपका रुद्रप्रयाग बनता है। तो देवप्रयाग, रुद्रप्रयाग, एक आपका विष्णु प्रयाग है, एक आपका कर्ण प्रयाग है, एक आपका नंद प्रयाग है। तो यह इस तरह से यहाँ पर प्रयाग हैं और अलकनंदा से सभी नदियां मिलती हैं और ये प्रयाग बनते हैं। तो इनको जैसे विष्णु प्रयाग है तो विष्णु प्रयाग में आपकी जो है धौली मिलती है, धौली गंगा, धौली गंगा मिलती है विष्णु प्रयाग में। पिंडर मिलती है आपकी कहाँ पर, कर्ण प्रयाग में पिंडर मिलती है, पिंडर कर्ण प्रयाग में मिलती है अलकनंदा से, वहाँ कर्ण प्रयाग बनता है। नंद प्रयाग में जो है नंदा देवी मिलती है तो नंद प्रयाग बनता है। तो इस तरह से यहाँ पर सारे प्रयाग हैं, इसको डायग्राम बना के याद कर लीजिए, यहाँ से क्वेश्चन कभी भी पूछा जा सकता है और कभी भी गलत हो सकता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हाँ तो इसमें ये देख लीजिए क्या सही था क्या गलत था। तो इसमें जो ये केदारनाथ जी, ये तीन स्टेटमेंट जो है आपके एकदम सही हैं, ठीक। यह वाला जो है, जो ये ये केदारनाथ है, ये केदारनाथ में आदि शंकराचार्य ने नहीं बनाई थी, बल्कि कहाँ बनाई थी, बद्रीनाथ में ये जो है पीठ स्थापित की थी, तो इसलिए यह स्टेटमेंट आपका गलत है। निम्नलिखित स्थानों में से कहाँ पर भागीरथी और अलकनंदा नदियां मिलती हैं? यह क्वेश्चन आप लोगों के लिए बच्चों वाला है, तो आप जानते हैं भागीरथी और गंगा अलकनंदा देवप्रयाग में मिलती हैं और यहीं से गंगा के नाम से जानी जाती हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है। तो ये सब क्वेश्चन आप लोग कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखिए, निम्नलिखित में से किस नदी पर बद्रीनाथ का प्रसिद्ध मंदिर स्थित है? देखिए बद्रीनाथ जो है, बद्रीनाथ किस नदी पर? अलकनंदा पर, अलकनंदा पर है आपका कि जो है यहाँ पर देखिए ये अलकनंदा रिवर है, अलकनंदा जिसपे बहुत सारे प्रयाग थे, वहीं पर जो है आपकी क्या है, इसी पर जो है आपका बद्रीनाथ है, ठीक, बद्रीनाथ जो है इसी पर है। जो केदारनाथ है, एक जो आपकी मंदाकिनी रिवर आ रही थी तो उसके ऊपर यहाँ पर जो है केदारनाथ है, तो केदारनाथ जो है मंदाकिनी पर है, तो यह वाला ऑप्शन किसके लिए है, केदारनाथ के लिए है, और यह अलकनंदा जो है बद्रीनाथ के लिए है, ठीक। तो बद्री का मतलब याद रख लीजिए, बद्री बी है, ए से अलकनंदा है तो ए बी पर होगा, ठीक है। तो इस तरह से इसको जैसे भी याद कर लीजिए, क्वेश्चन ये कभी भी पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गंगा नदी की एकमात्र सहायक नदी जिसका उद्गम मैदान में है को चिन्हित कीजिए। मतलब कि गंगा नदी की ऐसी सहायक नदी का नाम बताना है आपको जो मैदानी भाग से अवतरित होती है, ठीक है, मैदानी भाग में उसका उद्गम होता है। सोन नदी, शारदा और गोमती, रामगंगा, ये नदियां हैं। यह क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आपको याद होना चाहिए, इसका आंसर बताइए आप लोग। देखिए गंगा नदी कहाँ से निकलती है? हिमालय से निकलती है। गंगा नदी की अधिकांश सहायक नदियां कहाँ से हैं? हिमालय से हैं, ठीक है। तो लेकिन कुछ नदियां नॉन हिमालयन नदियां भी हैं, तो देख लीजिए इसमें क्या है, मैदान से, मतलब मतलब किसी पहाड़ी से न निकल के कहाँ से निकल रही है, प्लेन से निकल रही है। तो इसमें देखेंगे ये गोमती जो है ना, गोमती नदी है, ये जो है आपकी पीलीभीत से निकलती है, पीलीभीत के जो है आ, गोमत, गोमत झील से या फुलहर झील से। फुलहर झील है, ठीक, यहाँ से निकलती है, ना कि किसी पहाड़ से निकलती है। तो गोमती गंगा की एक ऐसी झील मतलब नदी है, सहायक नदी है जो कि मैदानी भाग से निकलती है। फुलहर लेक है पीलीभीत में, वहां से इसका उद्गम होता है। ये गोमत झील भी इसको बोलते हैं। देखिए नदी कहाँ से निकलेगी, जहां से उसको पानी का स्रोत मिले, है ना। पानी तो किसी, अब ये जो फुलहर झील होगा इसको यहां से निकल, इसका मतलब पानी इसके जमीन के अंदर से आ रहा होगा, स्रोत, स्रोता होगा, झरना होगा। तो फुलहर एक झरना झील होगी जिसके अंदर से पानी आ रहा होगा और वहां से ये गोमत नदी निकल रही होगी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कथन और कारण का क्वेश्चन है यह। दिल्ली और आगरा के मध्य वर्ष के अधिकांश समय यमुना नदी मृत, मृत हो जाती है, मतलब मर जाती है। अब आप सोचेंगे नदी कैसे मर जाती है, है ना, तो नदी कैसे मरेगी यह अब अभी हम बात करेंगे। दूसरा है यमुना असतत वाहिनी हो जाती है। तो यहां पर आप मृत का दो अर्थ लगा सकते हैं। मृत का दो अर्थ लगा सकते हैं कि इसमें पानी खत्म हो जाए, यानी कि पानी न हो, यह आप लगा सकते हैं। दूसरा यह है कि प्रदूषित हो जाए, ये दो अर्थ लगा सकते हैं आप। तो यहाँ पर मृत से मतलब है कि प्रदूषण से है कि बहुत ज्यादा प्रदूषित हो जाती है। तो यह बात सही है कि दिल्ली और आगरा के मध्य यमुना नदी मृत हो जाती है ना, बहुत प्रदूषित होती है। अब दूसरा है असतत वाहिनी है, ऐसा नहीं है, ये असतत यमुना जो है क्या है, सतत वाहिनी है। सतत वाहिनी नदियां कौन सी होती हैं, फिर जिनको वर, जिनको जल जो है किसी ग्लेशियर से मिल रहा होता है। तो यमुना को यमुनोत्री ग्लेशियर से वाटर की सप्लाई हो रही होती है, इसलिए असतत वाहिनी नहीं है, बल्कि क्या है वह सतत वाहिनी है। पानी तो उसमें हमेशा रहता है, लेकिन इस बीच में वह जो है क्या है, बहुत ज्यादा प्रदूषित होती है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, दिस वन इज रॉन्ग, यह कथन गलत हो जाएगा और यह कथन आपका सही होगा। तो ऑप्शन हो जाएगा सी, ए सही है परंतु आर गलत है। कोई डाउट? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित नदियों में से कौन यमुना की सहायक नदी नहीं है? ये बच्चों वाले क्वेश्चन है। बेतवा, चंबल, केन, रामगंगा। तो देखिए बे, चंबल, बेतवा, केन, चंबल, बेतवा, केन जो है यमुना की सहायक नदी है, ठीक, यमुना की सहायक है। यह रामगंगा जो है गंगा नदी की सहायक नदी है, गंग, राम की गंगा, गंगा नदी की सहायक नदी, ठीक है। तो यह जो इसका आंसर क्या हो जाएगा, रामगंगा। इसमें ज्यादा डिस्कशन की कोई जरूरत नहीं है, इतना आपको पढ़ लेना चाहिए।
यमुना नदी की निम्नलिखित सहायक नदियों पर विचार करिए और उन्हें पश्चिम से पूर्व की ओर क्रम में व्यवस्थित करिए। ये बड़े खतरनाक क्वेश्चन होते हैं। इस बार यूपीएससी में भी इसी तरह क्वेश्चन आया था। ये यमुना नदी है, यमुना नदी में जो है बहुत इसकी सहायक नदियां ऐसे मिल रही हैं, चार नदियां हैं, इनका क्रम बताना कि इस ये किस क्रम में है। तो इसीलिए आप जब भी नदियों वाला क्वेश्चन करें, नदी वगैरह का क्वेश्चन करें, तो आप इस तरह से डायग्राम बना के नदियों को अपने कॉपी में बना लीजिए। यह इस तरह से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। देखिए यह देखिए तुलनात्मक रूप से यह वाला पोर्शन क्या है, ईस्ट है, यह वाला पोर्शन वेस्ट है। तो इस तरह से इसमें बताना है। तो अब यह क्वेश्चन सपोज करिए आप करके नहीं गए हैं, लेकिन पढ़ाई लिखाई कर रहे हैं तो कुछ ना कुछ तो पता होगा ही, तो कैसे इसको करिएगा। अब देखिए इसमें केन आप जानते हैं, केन जो है यूपी में बहती है, तो यूपी आपका इधर कहीं, तो केन तो सब, केन जो है आपका क्या होगा, सबसे लास्ट में होगा, केन को सबसे वेस्ट में होना चाहिए, ठीक। पश्चिम से पूर्व की तरफ करना था, पश्चिम, उन्हें पश्चिम से पूर्व की तरफ करना था, तो सबसे अंत में इधर क्या हो जाएगी, केन हो जाएगी, केन। फिर इसके बाद क्या है आपका यहाँ पर, केन बेतवा है, तो बेतवा हो जाएगी, बेतवा, इधर आपकी केन, इधर आपकी सिंध, इधर आपकी चंबल, चंबल सिंध बेतवा केन, यह क्रम आपका बनेगा, ठीक। तो यह क्वेश्चन जो है थोड़ा सा जो ऑप्शन अब यहाँ पर ये उल्टा हो गया है, नहीं ठीक है, पश्चिम से पूर्व, सॉरी ये मैंने ही उल्टा लिख दिया है, ये वेस्ट होगा और इधर आपका ईस्ट होगा, ठीक है, वेस्ट टू ईस्ट। तो देखिए अब इससे ये तो मान लीजिए मुझे ये पता है कि इस क्रम में है, लेकिन मुझे नहीं पता है, रफ इंफॉर्मेशन पता है मुझे, वो थोड़ा सा पता है, तो ये मुझे पता है यार केन यूपी में है, केन यूपी में है, तो इसका मतलब केन आने जो ये दो है सबसे लास्ट में होना चाहिए, सबसे ईस्ट में होना चाहिए। देख लीजिए दो सबसे यहाँ पर है, खत्म बात। इतना ही, अब इतना आपको, इतना आपको कॉन्फिडेंस दिखाना पड़ेगा, इतना रिस्क लेना पड़ेगा, बहुत सारे क्वेश्चन आपके सही होंगे, ध्यान रखिएगा। मतलब इतने में आपको नहीं पता, केवल इतना पता है केन जो है यार सबसे बाद में मिलती होगी क्योंकि यूपी में है, फतेहपुर, बांदा फतेहपुर डिस्ट्रिक्ट में, बांदा फतेहपुर के बॉर्डर में जो है वहां पर ये केन जो है यमुना से मिलती है। तो इस बेस पे आप इस क्वेश्चन को सही कर सकते थे। शेष आपका यह जो है वहां पर हम लोगों ने लिख दिया है कि ये क्रम होगा, चंबल होगा, सिंध होगा, बेतवा होगा, फिर केन होगा। क्लियर है? नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, निम्नलिखित में से किस नदी का जल ग्रहण क्षेत्र सर्वाधिक है। अब देखिए यह क्वेश्चन जो है ज्योग्राफी ऑप्शनल में पहले पूछा जाता था इस तरह के क्वेश्चन जल ग्रहण क्षेत्र वगैरह में, तो इसमें फिलहाल देख लीजिए कि जो यह जो है, ये जो नदियां दी हुई हैं इनमें सोन का जल ग्रहण क्षेत्र जो है, मतलब कितने कितने एरिया को ये कवर करती, कितने कितने एरिया का जल जो है ये ग्रहण करती है, तो वह आपकी इन नदियों में सोन नदी है जिसका जल ग्रहण क्षेत्र अन्य नदियों से जो है सर्वाधिक है। नंबर्स आपको याद नहीं करना, बस इस क्वेश्चन से यह सीख ले लेनी है कि आपको जो प्रमुख जैसे ये हैं, जो महानदी है, नर्मदा है, गोदावरी है, कृष्णा है, है ना, इन नदियों का जल ग्रहण देख लीजिए किसका सर्वाधिक है। गंगा यमुना का तो ज़्यादा होगा ही, गंगा का तो ज़्यादा होगा यमुना से, तो ये एक एक्स्ट्रा काम कर सकते हैं जो आपके क्वेश्चन एग्जाम में फंस सकता है। मोरीबंद डेल्टा निम्नलिखित में से किस डेल्टा का एक उप विभाजन उप विभाग है? तो यह जो मोरीबंद डेल्टा है, यह जो गंगा और ब्रह्मपुत्र का जो इधर से ब्रह्मपुत्रा आती है, ब्रह्मपुत्रा आती है, इधर से जो है आपकी गंगा आती है, और ये दोनों जो है कहाँ पर मिलती हैं? बांग्लादेश में जो है, बांग्लादेश में ये डेल्टा का फॉर्मेशन करती हैं। इसी बांग्लादेश में जो डेल्टा का सुंदरबन डेल्टा है उसी का भाग जो है मोरीबंद डेल्टा, मोरीबंद डेल्टा आपका जो है भाग है। तो यह जो है बंगाल का भाग है, बंगाल डेल्टा का भाग है, तो इसको याद कर लीजिए। यहीं पर जो है हम लोग कई बार चर्चा किए हैं कि जो है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जाने दीजिए, छोड़ दीजिए, हम लोग ने क्या चर्चा की है। निम्नलिखित में से कौन सा एक नदी भारतीय गंगा नदी बेसिन का हिस्सा नहीं है? यानी कि कौन सी नदी जो है गंगा नदी बेसिन का हिस्सा नहीं है, मतलब गंगा की सहायक नदी नहीं है, गंगा के जल ग्रहण क्षेत्र में अपना योगदान नहीं देती है, तो वह कौन सी नदी है? यहाँ पे देखिए पुनपुन, अजय, जलांगी और जोंक रिवर। तो जोंक रिवर जो है आप जानते हैं, जोंक जो है महानदी की जो है, महानदी की सहायक, महानदी की सहायक है। जोंक, तेल, ईब, तो ये सब जो है महानदी की सहायक नदियां हैं। तो ये जोंक रिवर जो है किसकी, गंगा का पार्ट नहीं, यह सब जो है किसी न किसी तरह से अपना जल जो है गंगा नदी में, जैसे पुनपुन गंगा नदी की सहायक, अजय और जलांगी, ये अजय जो है, अजय जलांगी जो है वेस्ट बंगाल में बहती हैं, तो ये भी जो है गंगा नदी की मतलब जो है अपना जल उसके बेसिन में गिराती हैं। तो इसका क्या हो जाएगा आंसर, जोंक। नेक्स्ट देखिए, इस क्वेश्चन को देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी नदी उत्तर प्रदेश राज्य में नहीं प्रभावित हो, मतलब प्रवाहित नहीं होती, यानी कि ऐसी कौन सी नदी है, सोन, हिंडन, शारदा, गंडक। तो ऐसी कौन सी नदी है जो उत्तर प्रदेश में नहीं बहती है? तो यह बच्चा आंसर आपको पता होना चाहिए। सोन नदी यूपी में बहती है, सोन जो सोनभद्र वाला रीजन है। हिंडन नदी जो है आपका गाजियाबाद डिस्ट्रिक्ट में बहती है। शारदा तो आपकी चलती ही चलती है। यह गंडक रिवर जो है यह नेपाल से निकलकर, नेपाल से निकलकर बिहार होते हुए, नेपाल टू बिहार, ठीक, नेपाल टू बिहार, देन ये जो है आपकी गंगा में जाके मिल जाती है।
ठीक, गंगा में मिल जाती है। तो यह जो है गंडक रिवर उत्तर प्रदेश में नहीं प्रवाहित होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र, यानी अब ब्रह्मपुत्र के बारे में है कि ब्रह्मपुत्रा रिवर जो है उसकी संबंधित जो क्वेश्चन है, तो उसमें देख लीजिए ब्रह्मपुत्र नदी का बहाव क्षेत्र है। ब्रह्मपुत्र नदी कहाँ, मतलब किन किन देशों से होकर बहती है? तिब्बत, बांग्लादेश, भारत। यानी कि यह जो है इधर तिब्बत से तो जानते ही हैं, ब्रह्मपुत्रा जो है मानसरोवर के पास से निकलती है, ठीक, चेम ये मानसरोवर के पास से किसी ग्लेशियर से निकलती है, फिर इसके बाद तिब्बत होते हुए इंडिया में प्रवेश करती है। इंडिया के बाद यह क्या कर जाती है, बांग्लादेश में प्रवेश कर जाती है। तो बांग्लादेश, इंडिया, तिब्बत, तो ये तीन तो होगा ही होगा। आसपास देख लीजिए कोई और देश तो नहीं है, तो और देश नहीं है, इन्हीं तीन देश से गुजरती है। यहाँ पर इसका नाम आप जानते हैं, जो ब्रह्मपुत्रा है इस एरिया में किस नाम से जानी जाती है, बताएं? ब्रह्मपुत्रा इस इस एरिया में सांगपो नाम से जानी जाती है, फिर यहाँ ब्रह्मपुत्रा और यहाँ पर जमुना नाम से जानी जाती है, ठीक है। तो यह सब आप लोग जानते हैं, तो इससे हिसाब से आंसर क्या हो जाएगा, तिब्बत, बांग्लादेश और भारत से होकर प्रभावित प्रवाहित होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित नदियों में से किनके स्रोत बिंदु लगभग एक ही हैं, मतलब एक ही जगह के आसपास से निकलती हैं? ब्रह्मपुत्र गंगा, तापी ब्यास, ब्रह्मपुत्र सिंधु, सिंधु गंगा। तो देखिए आप देखेंगे यहाँ पर मानसरोवर लेक है, कैलाश रेंज पर मानसरोवर लेक, इसी एरिया से जो है इधर सिंधु निकलती है और इसी एरिया से आपकी जो है क्या लगभग ब्रह्मपुत्रा निकलती है। तो ब्रह्मपुत्रा और सिंधु, इंडस और आपकी इंडस और ब्रह्मपुत्रा, ये दोनों का स्रोत लगभग एक ही है, एग्जैक्टली एक नहीं है लेकिन लगभग एक है ना, मानसरोवर लेक के आसपास से निकलती है। तो ये आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नीचे दो कथन दिए गए हैं, इनमें से एक अभिकथन है और दूसरा कारण कहा गया है। अभिकथन ए और कारण, अब इसको आपको पहचानना है और सही करना है। तीस्ता नदी पहले गंगा की सहायक नदी थी, आजकल वह ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी हो गई है, यानी तीस्ता ने गंगा को धोखा दे दिया, ठीक है, अच्छी बात है। नदी अपहरण हिमालयी नदियों का एक प्रमुख गुण है। नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन करिए। देखिए यह क्वेश्चन बहुत अच्छा है, इसका बहुत लोग आंसर आपको क्या दे देंगे, ए दे देंगे कि कथन और कारण दोनों सही है, लेकिन ऐसा नहीं है। देखिए तीस्ता नदी गंगा की सहायक नदी थी, आजकल वह ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी है, यह बात एकदम सही है। नदी अपहरण यानी कि रिवर कैप्चर की जो घटना है हिमालय की नदियों की एक प्रमुख घटना है, यह बात भी सही है। लेकिन रिवर कैप्चर कहाँ होता है, जैसे देखिए रिवर कैप्चर का मतलब हुआ कि एक नदी यह बह रही थी, एक नदी यह बह रही थी। अब ये नदी जो है क्या कर ले, यहाँ इसकी कोई सहायक नदी है मान लीजिए, या ये नदी है, ये इस पहाड़ी को वर्टिकल इरोजन करते करते जो है कहाँ आ जाए, इस जगह पर आ जाए और यहाँ का पानी पूरा कहाँ मुड़ जाए, ये इधर मुड़ जाए। तो ये घटना होती रिवर कैप्चरिंग की। ठीक, यह घटना जो है कि इस रिवर ने इसके पानी को कैप्चर कर लिया, तो यह रिवर कैप्चरिंग हो गई। अब जो है गंगा और ये गंगा नदी बह रही थी, ये तिस्ता यहाँ पर इससे आके मिल रही थी मान लीजिए, ठीक, ऐसे मान लीजिए कि ये तिस्ता ऐसे मिल रही थी, इधर ये ब्रह्मपुत्रा बह रही थी। तो अब यही नदी जो है, ये नदी जो थी, यही नदी क्या हुआ, अपने मार्ग को परिवर्तित करके यहाँ पर आ गई और यह नदी अब जो है यहाँ पर अपना जल इसमें आ गई। तो तिस्ता नदी जो है क्या है यह, मतलब तिस्ता नदी मतलब अब इस तरह से क्या हुआ, अपने मार्ग परिवर्तित करके ये किसकी सहायक नदी बन गई, ब्रह्मपुत्रा की सहायक नदी बन गई। तो आप यहाँ पर यह जो है हुआ क्या है, अब इसमें तिस्ता का अपहरण जैसी ये वाली घटना यहाँ पर हो रही थी, इस तरह से यहाँ पे घटना नहीं हुई है। जैसे ये नदी थी, ये नदी यदि खुद ही चलते चलते यहाँ पर आ जाती, मिल जाती, तो इसका अपहरण थोड़ी नहीं था, बल्कि इसका अपहरण इसने कर लिया। तो यहाँ पर इस तरह की घटना अपहरण टाइप की नहीं होती। दोनों कथन सही हैं, लेकिन व्याख्या सही नहीं है। आप कह सकते हैं कि यह नदी अपहरण नहीं बल्कि मार्ग परिवर्तन के कारण जो है इसका ये सहायक नदी के रूप में बदली है। तो मेरे हिसाब से यही होना चाहिए, लेकिन कुछ लोग इसका आंसर ए भी दे सकते हैं, ए भी कह सकते हैं कि नहीं ये नदी अपहरण ही है। तो सही मायनों में नदी अपहरण नहीं है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दक्षिण भारत की नदियां। पश्चिम घाट की नदियां डेल्टा का निर्माण नहीं करती हैं, कारण वे छोटे मार्ग से तीव्र गति से कठोर चट्टानों के ऊपर से प्रभावित होती हैं। देखिए पश्चिमी घाट की नदियां डेल्टा का फॉर्मेशन नहीं करती हैं, यह एक स्टेटमेंट हो गया। इसको होना चाहिए बेसिकली कि पश्चिम घाट मतलब कि जो है पश्चिम घाट की तरफ बहने वाली नदियां या पश्चिम की तरफ बहने वाली नदियां डेल्टा का फॉर्मेशन नहीं करती हैं। मतलब ये हो गया कि जो ये जैसे अब यहाँ से जो नदियां आती हैं इधर, जैसे कृष्णा गोदावरी, तो ये तो हल्का फुल्का डेल्टा का फॉर्मेशन करती हैं, लेकिन जो इधर अरेबियन सी में आती हैं जैसे नर्मदा, तापी या इधर केरल की बहुत सारी नदियां हैं, तो ये सब डेल्टा का फॉर्मेशन नहीं करती हैं। ठीक, तो इनके डेल्टा का फॉर्मेशन न करने का कारण क्या है कि ये कठोर चट्टानों से होकर बहती हैं, प्लस जो कि जब चट्टानी भाग से होकर बहती हैं तो ये इनके पास बहुत सारा से, मतलब सेडिमेंट नहीं होता कि वो डिस्पोज करें, मतलब यहाँ पर गिराएं जिससे डेल्टा का फॉर्मेशन हो, तो इसलिए यहाँ पर जो है क्या होता है, एस्चुरी का फॉर्मेशन होता है। उसके और भी बहुत कारण है, लेकिन यह भी एक बहुत इंपॉर्टेंट कारण है। तो कह सकते हैं कि ए और आर दोनों सही है और ए जो है आर, आर जो है ए की सही व्याख्या कर रहा है, तो ए ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट वन देखें, प्रायद्वीपीय भारत की सभी प्रमुख नदियां बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं, परंतु नर्मदा व तापी नदियां अरब सागर में गिरती हैं। एकदम सही बात है, नर्मदा और तापी नदियां विभ्रंश घाटी से होकर बहती हैं। अच्छा, अब ये कहने का मतलब ये है कि जो ढलान है भारत का इस वाले रीजन में देखेंगे तो इस तरफ की, इस तरफ है, मतलब, मतलब कि यहाँ पर जो कोई भी नदी होगी तो जनरली इस तरफ प्रभावित होगी, ढाल का अनुसरण करती हैं। तो जनरली नदियाँ जो हैं इस एरिया में आके गिरती हैं, लेकिन नर्मदा और तापी जो है कहाँ जाती हैं, मान लीजिए अमरकंटक वाले रीजन से, तो ये इधर आके गिरती हैं। तो इसका कारण इधर जाने का क्यों है, ऐसा क्यों करती हैं, क्योंकि वो भ्रंश घाटियों से होकर गुजरती हैं। भ्रंश घाटी से होकर गुजरने के कारण ही जो है ये बे ऑफ बंगाल में न जाके अरब सागर में गिरती हैं। तो इसलिए आप कह सकते हैं कि यह जो कारण है इनका उल्टा बहने का, तो ये कारण ही ये है कि ये भ्रंश से होकर बहती हैं। तो इसलिए जो है ये ए भी सही है, आर भी सही है, और आर जो है ए की सही व्याख्या कर रहा है, इसलिए कथन ए सही हो जाएगा। ठीक है ये बात। नेक्स्ट देखिए, इन पश्चिम वाहिनी नदियों में से कौन दो पर्वत श्रेणियों के बीच में बहती है? तो सरा सारावती, नर्मदा, माही, साबरमती। तो आप जानते हैं नर्मदा नदी जो है विंध्यन और आपका जो है ये विंध्यन माउंटेन है, और यहाँ पर आपका जो कौन सा है, ठीक है, तो ये जो है नर्मदा नदी है जो दो माउंट दो पर्वत श्रृंखलाओं के बीच से बहती है। नेक्स्ट देखिए, नर्मदा नर्मदा अपने मुहाने पर डेल्टा का निर्माण करती है, वह एक भ्रंश घाटी में बहती है। तो देखिए नर्मदा अपने मुहाने पर जो है डेल्टा का फॉर्मेशन नहीं करती है, ठीक है, नर्मदा अपने मुहाने पर डेल्टा का फॉर्मेशन नहीं करती है, तो यह स्टेटमेंट क्या है, गलत है। नर्मदा क्या है, एस्चुरी का फॉर्मेशन करती है, यह एक भ्रंश घाटी से बहती है, यह बात सही है। तो यह ए गलत है परंतु आर सही है। आसान क्वेश्चन है, कोई दिक्कत नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सी नदी भ्रंश घाटी से होकर बहती है? तो आप जानते ही हैं तापी, कृष्णा, महानदी, गोदावरी। तो तापी नदी जो है, तापी नदी आपकी क्या है, भ्रंश घाटी से बहती है। तापी और नर्मदा, इधर विंध्यन है, ठीक, नर्मदा नदी बह रही है, घाटी है, फिर ये जो है एक ब्लॉक, ये दोनों, ये आपका विंध्यन, ये सतपुड़ा, ये दोनों ब्लॉक माउंटेन है, इसके बीच से नर्मदा, इधर जो है आपकी तापी। तो ये नर्मदा तापी जो है आपकी क्या है, भ्रंश घाटी से होकर बहती हैं।
अमरकंटक से कौन सी नदी का उद्गम होता है? यानी अमरकंटक से कौन सी निकलती है? तो नर्मदा है, आपको पता है, नर्मदा नदी अमरकंटक से निकलती है। निम्नलिखित में से कौन सा सोन नदी का वास्तविक स्रोत है? यानी सोन नदी, ये देखिए अब खतरनाक क्वेश्चन हो गया। शहडोल जिले का अमरकंटक, शहडोल जिले का सोनमुड़ा, बिलासपुर जिले में सोन सोन बछरवार, मंडला पठार। अब इसमें तुक्का नहीं लगा सकते हैं, आ रहा है तो आ रहा है, नहीं पता है तो नहीं पता है। फिलहाल इसका सही आंसर है बिलासपुर जिले के सोन बछरवार से निकलती है। अब जैसे सोन से एक बार तुक्का लगा सकते तो सोन सब में दिया हुआ है, है ना। तो ये है अमरकंटक, जो छत्तीसगढ़ का बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट है, उसमें अमरकंटक जो पर्वत श्रृंखला, अमरकंटक जो पर्वत है, उसके जो है छत्तीसगढ़ वाले भाग में सोन बछरवार नामक एक गांव है, वहीं से जो है ये सोन नदी का जो है क्या होता है, उद्गम होता है। निम्नलिखित नदियों में से कौन सी पश्चिमी घाट से नहीं निकलती है? तो प्रायद्वीपीय भारत की प्राय नदियां पश्चिमी घाट से निकलती हैं, गोदावरी, कावेरी, ठीक। अब इसमें से जो है कौन सी नदी जो है पश्चिमी घाट से नहीं निकलती है? तो तापी, देखिए गोदावरी निकलती है, कावेरी निकलती है। तापी जो है, तापी जो है आपकी पश्चिमी घाट से नहीं निकलती है, बल्कि जो है कहाँ से निकलती है? एमपी के किसी बेतुल उतुल जगह है वहां से निकलती है तापी। तो यह जो है यहाँ से आंसर आपका निकल गया। ये कबाम भी कोई नदी होगी छोटी मोटी जो वहां से निकलती होगी, तो तापी इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उद्गम, उद्गम कहाँ से नदियां, उद्गम कहाँ से हुआ है और उनको मैच कराना है। तो यमुना तो आप लोग देखते ही बता देंगे यमुनोत्री हो गई, इसमें तो कोई डाउट ही नहीं होगा। तो ए का चार लगा देंगे, ए के चार लगाने से कोई काम बनेगा नहीं, ठीक। अब आपका जो है बचा, इससे यह पता चलता है कि इसको आपको याद करना पड़ेगा। अब देखिए महानदी जो है आपकी, महानदी जो है डी के वन से निकलती है, सिहावा से, तो डी का जो है आप लगा सकते हैं एक। कृष्णा और गोदावरी, जो कृष्णा है आपकी, कृष्णा महाबल, अब देखिए इससे कुछ काम हो रहा है क्या, डी का वन, देखिए डी का वन, डी का वन, यहाँ भी अभी बात गड़बड़ हो गई, खतरनाक क्वेश्चन हो गया आपके लिए, इससे भी नहीं चला। कभी कभी क्या होता है एक ही ऑप्शन से आपका सही हो जाता है। अब जो है आपकी क्या बची, कृष्णा और गोदावरी। तो कृष्णा नदी जो है आपकी कहाँ से निकलती है, महाबलेश्वर से, और गोदावरी आपकी नासिक से, ठीक है। तो कृष्णा आपकी हो जाएगा बी का तीन, तो बी का तीन हो गया, ए का सी का दो हो गया, तो ए ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। ये इसको आप कहने का मतलब कि इस तरह के जो स्रोत कहाँ से निकल रही नदियां उनको याद कर लीजिए, खास करके जो आपकी कहाँ की हैं, प्रायद्वीपीय भारत की नदियां।
कावेरी नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? सह्याद्री में, ब्रह्मगिरी पहाड़ियों में, गवालीगढ़ पहाड़ियों में, अमरकंटक से। तो कावेरी नदी जो है कर्नाटक की ब्रह्मगिरी की पहाड़ियों से निकलती है। कुर्ग डिस्ट्रिक्ट है कर्नाटक का, वहाँ के ब्रह्मगिरी पहाड़ी है, वहीं से जो है कावेरी का उद्गम होता है। तो यह आप याद कर सकते हैं। निम्नलिखित नदियों में से किसे दक्षिण की गंगा कहा जाता है? कावेरी, कृष्णा, गोदावरी और नर्मदा। तो देखिए दक्षिण की गंगा, गंगा के रूप में जो दो नदियां वहां की आ, फेमस हैं, गोदावरी को भी गंगा बोला जाता है और कावेरी को भी गंगा बोला जाता है। तो जो आयोग ने आंसर दिया था इसको दिया था कावेरी को जो है दक्षिण की गंगा के रूप में बोला जाता है। अब गोदावरी अब इसने दे दिया तो इसको जो है बृहद गंगा के नाम से गोदावरी को, मतलब दोनों नदियां वहां की पवित्र हैं, लेकिन आयोग ने आंसर जो है किसको दिया था? कावेरी को। गंगा दोनों से संबंधित है, जब आप बुक पढ़ेंगे तो यह आपको मिलेगा। कृष्णा नदी जल विवाद किन राज्यों के मध्य है? कृष्णा नदी जल विवाद किन राज्यों के मध्य है, यह आपको बताना है। कर्नाटक महाराष्ट्र, कर्नाटक आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश महाराष्ट्र। देखिए कृष्णा है तो तमिलनाडु तो हटा दीजिए, तमिलनाडु वाला हटा दीजिए, ठीक। अब बचा कृष्णा नदी जो है, आ, कृष्णा नदी का जो जल है आपका, यह जो है कर्नाटक, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, ये तीनों से तीनों से होके जाता है, तीनों में के मध्य विवाद होगा। तो यह जो है इसमें जो है कुल मिला के यह आंसर जो है यह भी सही है, आंध्र प्रदेश और महाराष्ट्र के बीच में और कर्नाटक और महाराष्ट्र इनके बीच में। तो ये इन इनके बीच में जो है आपका कर्नाटक, मतलब कुल मिला के ये क्वेश्चन जो फ्रेम किया आयोग ने दिया है, सही आंसर इस क्वेश्चन जो है फ्रेम नहीं किया है। कर्नाटक, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश तीनों के मध्य इस नदी के जल को लेके विवाद है। दक्षिण भारत की प्रमुख दक्षिण भारत की प्रमुख नदियां, मतलब दक्षिण भारत की नदियां प्रमुख रूप से निम्नलिखित में से कौन सा अपवाह तंत्र रखती हैं? अरीय, खंडित, वृक्षनुमा, जालीदार। तो दक्षिण भारत की जो नदियां हैं आप देखेंगे यदि मैप पर तो बहुत सारी सहायक नदियां ऐसे ऐसे आके ऐसे इस तरह से बना रही होंगी, ठीक। तो जो अपवाह तंत्र रखती हैं तो आप वृक्षनुमा अपवाह तंत्र जो है मेजरली पाया जाता है। वहीं पर दक्षिण भारत में जालीदार यानी ट्रेलिस आपका भी पाया जाता है। लेकिन अब इनमें से बताना हो आपको तो वृक्षानुमा बता के आप निकल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अरी भी दक्षिण भारत में पाया जाता है, जैसे नर्मदा, ये आपका अमरकंटक है, वहां पर अरी पाया जाता है ना।
यह देखिए बच्चा क्वेश्चन है, सर आपके इंतजार कर रहे हैं दूसरी क्लास जो आपकी चलने वाली है, लेकिन कोई बात नहीं, मैं सर को थोड़ा सा इंतजार करवाता हूँ। निम्नलिखित भारतीय नदियों में से कौन सी एस्चुरी बनाती है? एस्चुरी और डेल्टा, तो जो आपने जाना है ये बच्चों वाला क्वेश्चन है, कोई दिक्कत नहीं है। तो एस्चुरी कौन बनाएगा? जो नदियां कहाँ पर गिरेंगी, इस एरिया में गिरेंगी, वो एस्चुरी बनाएंगी। तो इधर कौन गिर रही है? ताप्ती गिर रही है, तापी नदी, तो तापी एस्चुरी का फॉर्मेशन करेगी। नेक्स्ट देखिए, कौन सी नदी उड़ीसा में अपना डेल्टा बनाती है? तो जानते हैं महानदी अपना उड़ीसा में डेल्टा बनाती है, कोई दिक्कत नहीं है, सब डिस्कशन करने वाले क्वेश्चन नहीं है। नेक्स्ट देखिए, भारत की निम्नलिखित नदियों नदियों के घाटों में किन में जल का भाव रहता है? तो इसका जो आंसर है आपका साबरमती और तापी का जो घाट है इनमें जो है जल का भाव रहता है। यह क्वेश्चन आपसे नहीं पूछेगा, फिलहाल आंसर इसका एक और दो है। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी नदी घाटी क्षेत्रफल में सबसे बड़ी है? हम्म खतरनाक क्वेश्चन आया है। एरिया किस नदी घाटी का सबसे अधिक है? कावेरी, महानदी, नर्मदा, तापी। तो देखिए यह जो है एरिया जो है इसका क्या होगा आंसर? यह जो है आपका महानदी घाटी जो है, महानदी बेसिन है, इसका एरिया जो है इन नदियों में सबसे बड़ा है। लंबाई भी इसकी सबसे ज्यादा है, जो जो प्रायद्वीपीय भारत की नदियां हैं, महानदी उसमें सबसे लंबी है। नर्मदा, महानदी, गोदावरी, कृष्णा। अब इसमें बताना आपका जल ग्रहण क्षेत्र किसका सबसे अधिक है? जल ग्रहण क्षेत्र नर्मदा, महानदी, गोदावरी, कृष्णा। तो ये जल ग्रहण क्षेत्र जो है सबसे अधिक किसका है? गोदावरी का है, ठीक है। जो सबसे लंबी वहां की नदियां हैं तो कौन सी है? महानदी नदी है। प्रायद्वीपीय भारत की नदियों में से कौन सी सबसे लंबी नदी है? लीजिए आ गया महानदी, गोदावरी, कृष्णा। तो यह जो है आपको क्रम इनका याद कर लेना है। फिलहाल सबसे बड़ी कौन सी है? महानदी है, फिर आपकी कृष्णा है, नर्मदा है, ये आपको याद कर लेना है क्रम, ये आपसे पूछा जाता है। तो आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट हम लोग कल सुबह फिर से मिलेंगे और उसी टाइमिंग पर हम लोग अपना डिस्कशन करेंगे। आज की यह क्लास इंटरप्टेड थी, बीच में जो है कई चीज़ों को बाधित करके आप लोगों के लिए जो है यह क्लास प्रेजेंट की गई। तो कल हम लोग फिर से अपने समय मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद। <laughs> अब सर बहुत देर से इंतज़ार कर रहे हैं, उनका मैंने समय खा लिया, तो बहुत जल्दी सर आपसे मिलेंगे।